तो हेलो गाइस, हम लोग आ चुके हैं एक और नया वीडियो लेके, जिसमें कुछ इस प्रकार की फ़ोटो एडिटिंग करना सिखाएंगे। अगर आप लोग भी कुछ इस प्रकार की फ़ोटो एडिटिंग करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वाले वीडियो को पूरा देखिएगा। तो आप लोग भी कुछ इस प्रकार से फेस स्मूथिंग सीखना चाहते हैं और बैकग्राउंड को कुछ इस प्रकार से एडिट करना चाहते हैं तो इस वाले वीडियो को पूरा देखिएगा। आप लोग हज़ारों वीडियो यूट्यूब पे देख चुके हैं, पर कोई इस प्रकार की ट्रिक नहीं बताता है। तो आज आपका भाई एकदम बेहतरीन तरीके से फ़ोटो एडिटिंग करना सिखाएगा। तो आप लोग देख ही सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो जैसा कि आप लोग देख ही सकते हैं, ये रहा हमारा ओरिजिनल फ़ोटो। इस वाले फ़ोटो को एडिट करने के लिए शेयर करेंगे लाइटरूम एप्लीकेशन के अंदर। तो हमारा फ़ोटो लाइटरूम एप्लीकेशन के अंदर शेयर हो चुका है। तो आप लोग देख ही सकते हैं, जब आप लोग लाइटरूम एप्लीकेशन के अंदर अपने फ़ोटो को शेयर करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आएगा। इतना करने के बाद हम एक प्रीसेट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप लोग वहां से इसे जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद प्रीसेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ थ्री डॉट पे जाएंगे, थोड़ा सा वेट कर लेंगे, हमारा फ़ोटो लोडिंग ले रहा है। इसके बाद यहाँ कॉपी सेटिंग का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर देंगे और मास्किंग पे क्लिक करके यहाँ सही कर देना है और यहाँ से बैक आ जाएंगे और अपने ओरिजिनल फ़ोटो पे जाएंगे। दोबारा थ्री डॉट पे क्लिक करना है और पेस्ट सेटिंग कर देना है। तो आप लोग देखेंगे आप लोगों का फ़ोटो एक ही क्लिक में बहुत बेहतरीन तरीके से एडिट हो जाएगा। इतना कर लेने के बाद शेयर वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से अपने फ़ोटो को स्केचबुक के अंदर शेयर कर देंगे। तो जब आप लोग अपने फ़ोटो को स्केचबुक के अंदर शेयर करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आएगा। इतना करने के बाद पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना है और थोड़ा सा नीचे जाएंगे और यहाँ से इस वाले ब्रश को ले लेंगे। आप लोग इसकी सेटिंग देख सकते हैं। साइज़ को अपने हिसाब से घटा बढ़ा के रख लेना है। स्ट्रेंथ को एक पे, फॉलो को पाँच पे रख के यहाँ से कट कर देंगे और अपने फ़ोटो को जूम करेंगे और इस पर धीरे धीरे से कुछ इस प्रकार से अप्लाई करेंगे। तो जैसा जैसा हम बता रहे हैं, अगर आप लोग भी सेम प्रोसेस करेंगे तो बहुत ही अच्छे तरीके से फ़ोटो एडिटिंग करना सीख जाएंगे। तो अगर आप लोग स्केचबुक के अंदर अपने फ़ोटो को स्मूथ करना सीख जाते हैं तो आप लोग हंड्रेड परसेंट photo editing करना सीख जाएंगे। तो चलिए अपने वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर लेते हैं, नहीं तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाए।
तो आप लोग देख ही सकते हैं हम हमने अपने फ़ोटो को कितने अच्छे तरीके से स्मूथ कर लिया है। तो जिससे जैसे हम बताए हैं सेम प्रोसेस करके आप लोग भी कुछ इस प्रकार से अपने फ़ोटो को स्मूथ कर लीजिएगा। इतना करने के बाद पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और थोड़ा सा नीचे जाएंगे और इस वाले ब्रश को ले लेंगे। आप लोग इसकी सेटिंग देख लीजिए, ऑप्सिटी को हंड्रेड कर लेना है, साइज़ को अपने हिसाब से रख लेना है। इतना करने के बाद कलर वाले ऑप्शन पे आना है और यहाँ से रेड सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से इस वाले ऑप्शन पे आना है और एक डुप्लीकेट लेयर तैयार कर लेंगे। उसके बाद लेयर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे नॉर्मल पे क्लिक करके सॉफ्ट लाइट कर देंगे और अपने फ़ोटो को जूम करेंगे और यहाँ से धीरे धीरे से इसे अप्लाई करेंगे। तो आप लोग बहुत ही धीरे धीरे से इसे अप्लाई करिएगा, नहीं तो बहुत ही ख़राब लगेगा अगर बाहर चला जाएगा तो। इतना करने के बाद फिर से इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इसकी ऑप्सिटी को थोड़ा सा कम कर देंगे, कुछ इतना रख लेना है बाईस के आसपास। तो आप लोग देख ही सकते हैं अपने फ़ोटो को कितना अच्छे तरीके से एडिट कर लिया है। तो मैं आशा करता हूँ आप लोगों को यह वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा होगा। तो इस वाले वीडियो को एक लाइक कमेंट कर दीजिएगा। तब के लिए टाटा बाय बाय।